नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UP SCHOLARSHIP 2023 और 24 लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको UP SCHOLARSHIP 2023 और 24 के विषय में महत्वपूर्ण अपडेट आपको देंगे। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि samaj kalyan vibhag ने जो नोटिस जारी की है वो किन-किन कॉलेजों के लिए जारी की गई है और छात्रों के लिए क्या नोटिस है और छात्रों का UP SCHOLARSHIP 2023 और 24 का पैसा आखिरकार इस बार कब से घोषित किया जाएगा, क्योंकि कुछ कॉलेज ऐसे हैं जिनको samaj kalyan vibhag की ओर से नोटिस जारी किया गया है कि इन कॉलेजों की जो स्कॉलरशिप है वो नहीं आएगी। आखिरकार वो कौन-कौन से कॉलेज हैं, अब किन छात्रों को स्कॉलरशिप मिलेगी और किन छात्रों को स्कॉलरशिप नहीं मिल पाएगी और स्कॉलरशिप आने की डेट क्या है, आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों आप लोगों से केवल एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, जितना हो सके वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, क्योंकि हमारा प्रयास यही रहता है कि हम लगातार आपके लिए महत्वपूर्ण से महत्वपूर्ण अपडेट लेकर आएँ। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले उन छात्रों को बताना चाहते हैं जो इस बार UP SCHOLARSHIP 2023 और 24 में ऑनलाइन आवेदन किए हैं, उन छात्रों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है, क्योंकि UP SCHOLARSHIP 2023 और 24 में ऑनलाइन आवेदन करने के बाद लगातार अभ्यर्थी के मन में यही सवाल उत्पन्न हो रहा है कि मेरी स्कॉलरशिप आएगी या नहीं, और मेरी स्कॉलरशिप आएगी तो आखिरकार कब तक आ जाएगी। गवर्नमेंट के माध्यम से स्कॉलरशिप देने की तारीख इस बार क्या तय की गई है, इस बार छात्रों के बैंक अकाउंट में किस दिन से पैसा आना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों हम वीडियो को थोड़ा लॉन्ग जरूर करेंगे, लेकिन आपको महत्वपूर्ण अपडेट देंगे। इसलिए दोस्तों अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो हम इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट आपके लिए लेकर आते रहेंगे। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं UP SCHOLARSHIP 2023 और 24 आने की डेट। तो दोस्तों UP SCHOLARSHIP 2023 और 24 की जो आने वाली डेट है उसमें ये निर्धारित किया गया है कि samaj kalyan vibhag ने इस बार स्कॉलरशिप की जो डेट निर्धारित की है वो 25 दिसंबर से लेकर लगभग 15 मार्च तक फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आने की उम्मीद जताई जा रही है। samaj kalyan vibhag की ओर से जारी नोटिस के अनुसार इस बार 25 दिसंबर से पहली किस्त सभी छात्रों के बैंक अकाउंट में आना शुरू हो जाएगी और यह प्रक्रिया लगभग आपको 15 मार्च तक देखने को मिलेगी। अब फर्स्ट शिफ्ट में उन्हीं छात्रों को UP SCHOLARSHIP 2023 और 24 योजना का लाभ मिलेगा जो प्रथम शिफ्ट में ऑनलाइन आवेदन कर दी है और ऑनलाइन आवेदन करने के बाद अपना अपना फॉर्म कॉलेज में विजिट कर दी। विजिट करने के बाद डीडब्ल्यूओ के द्वारा उन सभी अभ्यर्थी का फॉर्म वेरीफाइड हो गया। तो उन छात्रों की जो स्कॉलरशिप की डेट है वो लगभग 25 दिसंबर से शुरू होकर 15 मार्च तक शुरू होगी, यानी 25 दिसंबर से 15 मार्च तक स्कॉलरशिप के लिए सभी छात्रों को उनके बैंक अकाउंट में हर हाल में पैसा भेज दिया जाएगा। अब बात करते हैं, अगर जिन छात्रों को 25 दिसंबर से 15 मार्च तक स्कॉलरशिप की पहली किस्त मिल जाएगी तो उन छात्रों को दूसरी किस्त कब मिलेगी? तो उन छात्रों को दूसरी किस्त हम बता दें कि 15 मार्च से लेकर लगभग 30 अप्रैल तक स्कॉलरशिप की दूसरी किस्त मिलना तय हो जाएगी। 15 मार्च से 30 अप्रैल तक स्कॉलरशिप यानी डेढ़ महीने तक लगभग स्कॉलरशिप की दूसरी किस्त सभी छात्रों के बैंक अकाउंट में आ, samaj kalyan vibhag द्वारा जारी की जाएगी और सभी छात्रों को स्कॉलरशिप का पैसा मिल जाएगा। लेकिन जो छात्र लेट अप्लाई किए हैं इस बार UP scholarship में, उन छात्रों की भी 15 मार्च से लेकर 30 अप्रैल तक स्कॉलरशिप की जो राशि है उनके बैंक अकाउंट में भेजी जाएगी। लेकिन जो ये राशि भेजी जाएगी वो एक ही शिफ्ट में भेजी जाएगी, अर्थात उनका जो पैसा आएगा वो एक ही बार में आएगा। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि स्कॉलरशिप आने का रीज़न क्या होता है। इस बार इस बार गवर्नमेंट ने यही निर्णय लिया है कि हम सभी छात्रों को स्कॉलरशिप देंगे और कोई भी छात्र इस बार UP scholarship 2023 और 24 की योजना में वंचित नहीं रहेगा। लेकिन samaj kalyan vibhag ने स्पष्ट रूप से कह दिया है कि जिन छात्रों का स्टेटस डीडब्ल्यूओ के द्वारा वेरीफाई हो जाएगा और उस छात्रों को 100% इस बार स्कॉलरशिप की राशि मिलेगी। तो दोस्तों, आप लोग सब भी बेफिक्र हो जाइए, क्योंकि अगर आपका स्टेटस डीडब्ल्यूओ ने वेरीफाई कर दिया है और आप स्कॉलरशिप का इंतज़ार कर रहे हैं तो स्कॉलरशिप की डेट भी निर्धारित हो चुक हो चुकी है और आपको स्कॉलरशिप की जो हज़ार दो हज़ार तेईस और चौबीस की जो योजना है उसमें ज़रूर आपका पैसा आना तय है। तो दोस्तों, इसलिए आप जब भी ऑनलाइन आवेदन करवाएँ तो अपना अपना स्टेटस ज़रूर चेक करें, क्योंकि अगर स्टेटस में किसी भी प्रकार की कोई कमी होगी तो उसका निस्तारण भी हो जाएगा। उसका निस्तारण होने के बाद ही आपको स्कॉलरशिप की राशि मिल पाएगी। अब बात करते हैं, कुछ छात्र ऐसे हैं जिनको UP scholarship 2023 में अगर डीडब्ल्यू के द्वारा उनके फॉर्म में पेंडिंग का ऑप्शन दिखा दिखा रहा है तो क्या करें। अगर किसी भी छात्र के स्कॉलरशिप स्टेटस में पेंडिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है तो उसको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले वो बैंक में जाए, बैंक में जाकर अपना आधार लिंकिंग प्रोसेस की प्रक्रिया पूरी करवाए, या ना यानी अपना आधार कार्ड और बैंक की पासबुक को ले जाकर बैंक में जमा करना है, वहाँ अपनी केवाईसी करवाना है। केवाईसी करवाने के उपरांत ही आपकी आधार सीडिंग की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी और फिर आपको गवर्नमेंट के माध्यम से स्कॉलरशिप मिल जाएगी, क्योंकि क्योंकि स्कॉलरशिप का जो रूल है वो आपके आधार लिंकिंग खाते में ही भेजी जाती है। ये नहीं निर्धारित किया जाता कि किस खाते में आपको स्कॉलरशिप की राशि मिलेगी, वो गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट तय करती है। आपका आधार लिंक जो खाता होगा उसी में भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं, कुछ कॉलेज ऐसे हैं दोस्तों कुछ कॉलेज ऐसे हैं जिनको डी डब्ल्यू ओ के द्वारा ब्लैक लिस्टेड किया गया है और उन कॉलेज कॉलेज की स्कॉलरशिप नहीं आएगी। अगर जो छात्र उस कॉलेज में एडमिशन लिए हैं और वो इंतज़ार कर रहे हैं कि उन छात्रों की स्कॉलरशिप आएगी, तो उन छात्रों को हम बताना चाहते हैं कि डी डब्ल्यू ओ के द्वारा जारी किए गए निर्देश में स्पष्ट रूप से यही कहा गया है कि हम जिन जिन कॉलेज को ब्लैक लिस्टेड कर रहे हैं, अगर कोई भी छात्र उस कॉलेज में पढ़ रहा है तो वह स्कॉलरशिप का इंतज़ार ना करे, क्योंकि ब्लैक लिस्टेड कॉलेज में इस बार UP scholarship 2023 और 24 का पैसा नहीं आएगा और आप निराश हो जाएंगे। इसलिए दोस्तों ब्लैक लिस्टेड कॉलेज वाले अभ्यर्थियों के लिए बहुत बुरी अपडेट है, क्योंकि वो लगातार अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जो एडमिशन तो करा लेते हैं लेकिन उनको मालूम नहीं रहता कि ये कॉलेज ब्लैक लिस्टेड है या नहीं। तो उन छात्रों को बताना चाहते हैं हम कि ब्लैक लिस्टेड कॉलेज में इस बार UP scholarship 2023 और 24 की जो किस्त है वो नहीं आएगी। आइए अब जानते हैं कि कौन-कौन से कॉलेज डी डब्ल्यू ने ब्लैक लिस्टेड किए हैं और उनकी सूची क्या है। दोस्तों ये आप देख सकते हैं कि ये ब्लैक लिस्टेड कॉलेज की लिस्ट है। ब्लैक लिस्टेड कॉलेज में आप देख सकते हैं कि डिस्ट्रिक्ट हाथरस, हाथरस की एक ज़िले एक ज़िले का एक ऐसा विश्वविद्यालय है जहां आप देख सकते हैं इसको चौधरी बाबूलाल इंस्टीट्यूट, इस कॉलेज को ब्लैक लिस्टेड किया गया है। अर्थात कोई भी इस कॉलेज में अगर पढ़ रहा है तो उस छात्र की स्कॉलरशिप नहीं आएगी। दूसरा जो कॉलेज कॉलेज है वो मेरठ से है। तो मेरठ से जो कॉलेज है उस कॉलेज का नाम है excellence college of professional institute, यानी इस कॉलेज को भी डी डब्ल्यू ओ के द्वारा ब्लैक लिस्टेड किया गया है। अर्थात जो भी छात्र इस कॉलेज में एडमिशन लिया होगा और उस, उस कॉलेज के लिए स्कॉलरशिप की राशि नहीं भेजी जाएगी। तीसरा जो कॉलेज है वो मथुरा से है। मथुरा में जो कॉलेज है उस कॉलेज का नाम है Rajveer Singh Sikarwar private I T I college, यानी आईटीआई में एडमिशन लेने वाले छात्रों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। अगर वो मथुरा से बिलोंग करते हैं तो Rajveer Singh Sikarwar private ITI college में अगर एडमिशन लिए हैं तो उनकी स्कॉलरशिप की राशि नहीं भेजी जाएगी। ये हंड्रेड परसेंट तय है। ये डब्ल्यू डी डब्ल्यू ने ये सुनिश्चित कर लिया है कि हम ऐसे कॉलेज को इस बार स्कॉलरशिप नहीं देंगे जो छात्रों से मनमानी करते हैं और वो फर्जीवाड़ा करते हैं।
तीसरा जो कॉलेज है वो भी मथुरा से है। इस कॉलेज का नाम है Pandit N R private ITI college. यानी आप इस बार दो कॉलेज मथुरा से प्राइवेट आईटीआई कॉलेज हैं, इन कॉलेज को गवर्नमेंट के माध्यम से ब्लैक लिस्टेड किया गया है। तीसरा भी कॉलेज है जो मथुरा से बिलोंग करता है। इस कॉलेज का नाम है Gopal private ITI college Chharora. ये भी ब्लैक लिस्टेड कॉलेज है। इसमें भी इस बार UP SCHOLARSHIP 2022 और 23 की जो राशि है वो भेजी गई थी, लेकिन इस बार की जो राशि है 2023 और 24 उसको नहीं भेजी जाएगी। चौथा जो कॉलेज है ये भी आईटीआई का कॉलेज है, HPRA private ITI college Madora. यानी गवर्नमेंट ने लगभग 70 से लेकर 80 आईटीआई और कॉलेजों की सूची जारी की है। इन कॉलेजों में इस बार 2023 और 24 की जो किस्त है UP SCHOLARSHIP की वो नहीं भेजी जाएगी।